हेलो दोस्तों, moment academy में आप सभी लोगों को स्वागत है। जैसा कि प्रीवियस वीडियो आपने प्रॉफिट एंड लॉस का कुछ एग्जांपल देखे थे और उसको सॉल्व किया था, तो कुछ आगे दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं तो उसको भी कर लेता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नेक्स्ट लिखा है, यहाँ पर सेवन लिखा है, यहाँ पर Rohit buys a geyser. Rohit एक गीजर खरीदता है, कितने रुपीज़ में खरीदता है? Three thousand six hundred eighty rupees में एक गीजर खरीदता है ना। And sell its at a gain of seven whole one upon में टू परसेंट। और उसको क्या करता है, गेन, गेन होगा मतलब सेवन होल वन अपॉन में टू परसेंट गेन पर क्या उसको सेल करता है, ठीक है। For how much does he sell it, तो उसको कितने रुपीस में बेचा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं सोल्यूशन। तो इसमें क्या कहता है, एक गीजर खरीदा राहुल, राहुल एक गीजर खरीदा था कितने रुपीस में, three thousand six hundred eighty rupees, eighty rupees में खरीदा था। That's mean C P, ठीक है, कॉस्ट प्राइस। तो उसे C P is equal to कितना है, rupees three thousand six hundred eighty rupees में खरीदा था, ठीक है। और उसको कितने रुपीस, कितने रुपीस का गेन हुआ है जब बेचा था तब, तो गेन परसेंट कितना हुआ है, सेवन होल वन अपान में टू परसेंट गेन हुआ है। इसको क्या कहते हैं, इम्प्रॉपर में बना लें तो इम्प्रॉपर में तो इसका मल्टीप्लाई इसमें टू का मल्टीप्लाई सेवन में करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टीन, फोर्टीन आएगा, फोर्टीन और वन फिफ्टीन, तो फिफ्टीन अपॉन में टू परसेंट। तो गेन परसेंट कितना है, फिफ्टीन अपॉन में टू परसेंट गेन हुआ है, ठीक है। तो हमको निकालना है सी पी, एस पी निकालना है, सेलिंग प्राइस निकालना है। तो सेलिंग प्राइस निकालने के फार्मूला होता है, ठीक है। तो selling price C P of the geyser, ठीक है। तो गीज़र खरीदा था सेलिंग प्राइस ना, तो गीज़र फार्मूला था हंड्रेड प्लस गेन परसेंट, ठीक है, गेन परसेंट और अपान में क्या था, हंड्रेड इंटू सी पी। यही फार्मूला होता था जब गेन होता था, ठीक है, गेन परसेंट और गेन परसेंट गेन होता था और एस पी निकालना था तो यही फार्मूला होता था hundred plus gain percent upon में हंड्रेड इंटू सी पी, ठीक है। और जब लॉस कर, लॉस निकालना हो तो लॉस निकाल देंगे, यहाँ पर लॉस लगा देते थे, ठीक है, और यहाँ माइनस लगा देते थे। तो इसका क्या कहते हैं, सोल्यूशन करते हैं इसका, यही फार्मूला होता था। तो हंड्रेड प्लस गेन परसेंट कितना है, फिफ्टीन अपान में टू, फिफ्टीन अपान में टू परसेंट, ठीक है, अपान में कितना है, हंड्रेड इंटू सी पी कितना है, three thousand six hundred eighty rupees, ठीक है, three thousand six hundred eighty rupees gain C P है, ठीक है। अब इसको कहते हैं सॉल्व करें तो सॉल्व करने पे कितना आएगा, तो टू का मल्टीप्लाई इसमें यहाँ पर वन रख दो, ठीक है। इसका एलसीएम, इसका टू का मल्टीप्लाई इसमें कितना आएगा, टू हंड्रेड, ठीक है। टू का मल्टीप्लाई हंड्रेड में करोगे तो टू हंड्रेड आएगा, प्लस वन का मल्टीप्लाई फिफ्टीन में करो कितना आएगा, फिफ्टीन ही आएगा। अपॉन में टू का मल्टीप्लाई टू, वन का मल्टीप्लाई टू में करो कितना आएगा, टू आएगा। और ये अपॉन में पूरा कितना है, हंड्रेड है, ठीक है, into three thousand six hundred eighty हो जाएगा। आगे आगे देखते हैं इसको, इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा, टू थाउजेंड, तो इससे टू हंड्रेड फिफ्टी आएगा। ये अपॉन में कितना है, टू, एंड पूरे होल अपॉन में कितना है, हंड्रेड है, ठीक है। हंड्रेड इंटू इंटू में कितना है, three thousand six hundred eighty. अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये टू क्या होता है, नीचे आता है, खिसक जाता है, तो इस कितना आएगा, टू हंड्रेड फिफ्टीन अपॉन में, तब टू यहाँ पर नीचे घिसकेगा तो यहाँ टू का मल्टीप्लाई हंड्रेड में करेंगे कितना आएगा, टू हंड्रेड आएगा, into three thousand six hundred eighty. अब इसे सॉल्व करें, ठीक है, तो ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कहते हैं इसको काटें तो टू, टू से, टू से काटें टू टेन चार ट्वेंटी, ठीक है। अब इसको काटें तो ये टू वन जा टू, ठीक है, वन कैरी बचेगा, तो ये सिक्स बार में आएगा, सॉरी एट बार में आएगा, ठीक है। और ये कितने बार में आएगा, फोर बार में आएगा, ठीक है। अब इसको क्या कहते हैं, डिवाइड, इसको मल्टीप्लाई करें तो मल्टीप्लाई यहाँ कर लेते हैं, तो twenty two hundred fifty into, into में कर दे तो वन एट्टी फोर, ठीक है। मल्टीप्लाई करें यहाँ पर तो फोर का मल्टीप्लाई फाइव में करें तो ट्वेंटी आएगा, ट्वेंटी का टू, ट्वेंटी का जीरो, टू कैरी हो जाएगा। फोर का मल्टीप्लाई वन में करें तो टू फोर आएगा, फोर और टू कितना होगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है। टू का मल्टीप्लाई, फोर का मल्टीप्लाई टू में करें तो कितना आएगा, एट आएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, ठीक है, तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं। लिखा है यहाँ पर Rashmi buys a calculator, Rashmi एक कैलकुलेटर क्या कहते हैं, बाय करते हैं, खरीदते हैं, ठीक है, फॉर रुपीज़ वन थाउजेंड एटी रुपीज़ में, ठीक है। तो वन थाउजेंड एटी रुपीज़ में एक कैलकुलेटर खरीदती है, कौन खरीदती है, रश्मि खरीदती है, ठीक है। And sell it at a loss of six whole two upon में थ्री परसेंट। तो उसको बेचती है रश्मि, एक कैलकुलेटर खरीदती है और उसको उस कैलकुलेटर को क्या करती है, बेच देती है। कितने उसको लॉस होता है, कितने परसेंट की लॉस होती है, सिक्स होल टू अपॉन में थ्री परसेंट की उसको लॉस होती है, ठीक है। For how much does she sell it, तो उसे कितने रुपीस में बेची होगी, ठीक है। तो इसमें क्या कहते हैं, जो बायस है वो तो क्या हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ सोल्यूशन लिखते हैं, तो सोल्यूशन में क्या है, कॉस्ट प्राइस है, ठीक है, कॉस्ट प्राइस सीपी, ठीक है, रुपीज़ कितना है, ten eighty, ten thousand eighty rupees, ठीक है। और उसको लॉस कितना हो रहा है, सिक्स होल टू अपॉन में थ्री परसेंट की लॉस हो रही है। तो ये लॉस परसेंट निकाल दें, लॉस परसेंट कितना है, two six whole two upon में थ्री परसेंट लॉस हुआ है। उसको क्या कहते हैं, ये जब मिक्स फ्रैक्शन है तो इम्प्रॉपर में कर दें, तो इसको क्या करते हैं, थ्री का मल्टीप्लाई सिक्स में करें तो कितना आएगा, थ्री सिक्स जा एटीन, और एटीन और टू कितना हो जाएगा, हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी अपॉन में थ्री परसेंट, ठीक है। अब इसको क्या कहते हैं, सेलिंग प्राइस निकालना है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, सेलिंग प्राइस निकालना है। तो सेलिंग प्राइस का फार्मूला क्या होता है, तो एस पी ऑफ the क्या कर, क्या करते था, बायस क्या कहते हैं, कैलकुलेटर। तो कैलकुलेटर का एस पी निकालना है, तो कैलकुलेटर इक्वल, जैसा कि मैंने इसे नेक्स्ट प्रीवियस में क्या कहते हैं क्वेश्चन में क्या कहते हैं सॉल्व किया था, तो इसमें हम लिखे थे यहाँ पर हंड्रेड और यहाँ पर प्लस का साइन लगाए थे, ठीक है। तो यहाँ प्लस का साइन लगाए थे, यहाँ प्लस का साइन लगाए थे क्योंकि उसमें क्या होता है, गेन हो रहा था, लेकिन इसमें क्या हो रहा है, गेन लॉस हो रहा है, तो लॉस को लॉस में क्या होता है, माइनस हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर लॉस परसेंट लगा देते हैं, ठीक है, अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा इंटू सी पीस ना। सेम फार्मूला वही है, जहाँ पर इसको गेन करना है तो गेन का गेन परसेंट लगा देना है और यहाँ प्लस लगा देना है, जो कि यहाँ पर लॉस हो रहा है, ठीक है, उसको कितना रहा लॉस हो रहा है, तो यहाँ माइनस लगाकर यहाँ पर लॉस परसेंट लगा दो, लगा देते हैं, ठीक। अब सबकी वैल्यू दी गई है तो खाली वैल्यू पुट करते हैं, तो हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट कितना है, लॉस परसेंट ट्वेंटी अपॉन में थ्री, ट्वेंटी अपॉन में थ्री, ठीक है, एंड होल अपॉन में हंड्रेड into C P कितना है? टेन एटी आगे देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर वन सपोज कर लेते हैं और थ्री का मल्टीप्लाई हंड्रेड में करें तो कितना हो जाएगा? थ्री हंड्रेड माइनस वन का मल्टीप्लाई ट्वेंटी में करें ट्वेंटी एंड अपॉन में थ्री, ठीक है, थ्री का मल्टी वन का मल्टीप्लाई थ्री में थ्री आएगा एंड पूरे का अपॉन में कितना हो जाएगा? हंड्रेड इंटू टेन एटी, ठीक है। अब थ्री हंड्रेड में से सेवन ट्वेंटी सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना आएगा? टू हंड्रेड एटी आएगा और अपॉन में थ्री एंड पूरे वन में अपॉन में कितना हो जाएगा? हंड्रेड इंटू टेन एटी हो जाएगा। और इसको सॉल्व करें तो ये जब थ्री नीचे घसकेगा तो कितना हो जाएगा? थ्री हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो टू हंड्रेड एट्टी अपॉन में three hundred into ten eighty, ठीक है। और आगे सॉल्व करें इसको तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये भी एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब ये थ्री और वन टेन वन एट कट जाएगा, ठीक है। तो थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, वन कैरी बचेगा तो एटीन हो जाएगा, थ्री सिक्स जा एटीन, ठीक है। अब कितना बचा है देख लेते हैं यहाँ पर, तो two hundred eighty, two hundred eight into thirty six, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करें तो मल्टीप्लाई यहाँ पर कर लेते हैं, तो एट का मल्टीप्लाई सिक्स में करें तो एट सिक्स जा कितना हो जाएगा, एट सिक्स जा फोर्टी, फोर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। फोर्टी सिक्स का सिक्स फोर कैरी हो जाएगा। अब एट का मल्टीप्लाई थ्री में करें तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर हो जाएगा। और टू का मल्टीप्लाई सिक्स में करें तो ट्वेल्व हो जाएगा। तो ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व, ठीक है, कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सिक्स लिख देते हैं, ठीक है। सॉरी आप थर्टी सिक्स और फोर कैरी था ना, तो फोर कैरी था और ऐड कर दें तो टेन, टेन हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ठीक है। तो फोर्टी का फोर हो जाएगा, फोर्टी का फोर, फोर कैरी हो जाएगा, ठीक है। और टू का मल्टीप्लाई थ्री में करें तो कितना हो जाएगा सिक्स, सिक्स और फोर कितना हो जाएगा टेन हो जाएगा। That's means one thousand six rupees उसको क्या हुआ है, लॉस हुआ है, ठीक है। सेलिंग प्राइस निकला है, ठीक है। सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस मतलब उसको ten thousand, ten hundred, one thousand six rupees का उसको क्या कहता है, सेलिंग प्राइस किया है, मतलब बेचा था, ठीक है।
ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो जो रश्मि थी, तो रश्मि थी ten one thousand eighty rupees में उसको खरीदी थी, ठीक है। और क्या कहते हैं, और, और रश्मि उसको क्या कहते हैं सेलिंग कर दी थी, थी वन थाउजेंड सिक्स में उसको रुपीज़ में सेलिंग कर दी थी, मतलब उसको लॉस हुआ था, ठीक है। तो ये सेलिंग प्राइस निकला है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, यहाँ पर लिखा है नाइन, ठीक है, नाइन का क्वेश्चन नंबर है, ठीक है, लिखा है यहाँ पर ऑन सेलिंग अ फैन, तो उसको कहते हैं फैन कहते हैं सेलिंग करता है, ठीक है ना, सेल को, सेल फैन को सेलिंग करता है मतलब बेचता है, कितने रुपीज़ में, एट हंड्रेड टेन रुपीज़ में क्या कहते हैं सेल करता है। सुनील गेन्स एट परसेंट, तो सुनील को एट परसेंट की क्या होता है गेन होता है, मतलब प्रॉफिट होती है। For how much did he purchase it, तो उसे कितने रुपीस में परचेस किया था, मतलब उसको खरीदा था ना। तो सलूशन क्या है, सलूशन तो सेलिंग प्राइस ये दिया है, ठीक है, तो सेलिंग प्राइस कितना है, एट हंड्रेड टेन रुपीज़ का उसका सेलिंग प्राइस है, ठीक है, और उसको गेन कितना हुआ है, गेन परसेंट कितना है, एट परसेंट, ठीक है। अब इसमें देख रहे हैं यहाँ पर आपको निकालना है कॉस्ट प्राइस, क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस आपको क्या करना है, निकालना है, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस का फार्मूला आपको देखे होंगे आप पिछले प्रीवियस वीडियो में आपने देखा था, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस का फार्मूला होता था कॉस्ट प्राइस, ठीक है, C P is equal to hundred upon में हंड्रेड प्लस गेन परसेंट, ठीक है, इंटू एस पी, यही फार्मूला होता था, ठीक है ना। तो यही फार्मूला होता था जब भी क्या कहते हैं एस पी सी पी निकालना हो तो एस पी दिया हो, और जब सी पी निकालना हो तो यही फार्मूला होता था, ठीक है। अब इसी के जब यहाँ पर गेन हुआ है, ठीक है, गेन हुआ है, गेन परसेंट निकला है, अगर यही जगह पर लॉस परसेंट निकाला तो यहाँ पर लॉस होगा तो यहाँ पर प्लस माइनस लगा देना, यहाँ पर क्या होता है लॉस लगा देना, लॉस परसेंट, ठीक है। तो सेम फार्मूला है, तो सेम फार्मूला कहते हैं, इसको सॉल्व करते हैं आप, जो जो वैल्यू दिया उसको पुट करते हैं। तो हंड्रेड अपॉन में क्या है हंड्रेड प्लस प्लस यहाँ पे गेन हुआ है इसीलिए प्लस लिखा है, अगर लॉस होगा तो माइनस लगा देते हैं, ठीक है। तो लॉस गेन परसेंट कितना है एट इंटू एस पी कितना है, एस पी कितना है eight hundred ten, eight hundred एट हंड्रेड कितना है, टेन है, ठीक है। अब इसको कहते हैं सॉल्व करें तो वन हंड्रेड अपान में one hundred eight into eight hundred ten, ठीक है, यही है। तो इसको काटें तो वो अगर हम टू से काटें इसको, ठीक है, तो टू से काट रहे हैं यहाँ पर टू फोर टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, ठीक है। इसको भी काटे टू से तो कितना आएगा, तो टू फोर जा एट, टू हंड्रेड मतलब फोर हंड्रेड फाइव आ जाएगा, ठीक है। अगर फिर टू से इसको इसको काटे, ठीक है, तो टू से टू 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 जा फोर हो जाएगा, वन कैरी देगा, two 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 seven जा फोर्टीन, ठीक है। ये फिफ्टी वन में आएगा ना, आगे करते हैं इसको, अगर थ्री से इसको हटे थ्री से कट जाएगा तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री वन जा थ्री, ठीक है, वन कैरी देगा तो थ्री नाइन जा सही थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन में आएगा, फिर वन कैरी देगा तो फिफ्टीन हो जाएगा, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, that's mean कितना आया, यहाँ इक्वल लगा दें, ठीक है, इक्वल कितना आएगा तो fifty into one hundred thirty five upon में नाइन आएगा, ठीक है। तो फिर से अगर थ्री से काटें तो थ्री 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 जा नाइन, कितना आएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फिर वन कैरी वन कैरी बचेगा तो फिफ्टीन हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। ये फिर से थ्री से काटे तो थ्री से कट जाएगा तो थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, कितना आया फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, ठीक है। अब इसकी मल्टीप्लाई करें तो फाइव मल्टीप्लाई फाइव में करें तो कितना आएगा, फाइव ही आएगा, ट्वेंटी फाइव, टू कैरी हो जाएगा, फाइव मल्टीप्लाई वन में करें कितना आएगा फाइव, और फाइव और टू कितना हो जाएगा कैरी सेवन, सेवन हो जाएगा, और ये जीरो है तो जीरो लगा देना, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा, ठीक है, जो कि रश्मि ने सुनील ने खरीदा था, ठीक है, बचा खरीदा था, तो यही क्या आ जाएगा, सीपी कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा, यही क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है।